हेलो फ्रेंड्स, तो आ गए हम एक बार फिर बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर, जिसका शायद आप सभी को इंतज़ार होगा। तो आज की हमारी ये वीडियो हांगकांग की एक वॉर horror फिल्म होगी, जिसका नाम है मैन बिहाइंड सन, या फिर इसे ब्लैक सन भी कहा जा सकता है, जो कि यूनिट 731 में चल रही दरिंदगी को दिखाती है। इस मूवी के डायरेक्टर है टी एफ माओ, जिन्होंने ये बहुत ही बेहतरीन मूवी बनाई है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये मूवी एक वॉर horror मूवी है, जो कि एक horror मूवी से भी ज़्यादा दरिंदगी को दिखाती है। और हाँ, ये सब कोई कल्पना नहीं बल्कि एक काला सच है जिसे इस मूवी में दिखाया गया है, जिसमें इंसान के द्वारा मचाई गई शैतानी और क्रूरता को बताया गया है। दरअसल जब द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था तब जापान की आर्मी बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली थी, जिसने रूस के जैसे बड़े-बड़े देशों को हरा दिया था। जापान ने चाइना के पूर्वी भाग को अपने कब्जे में ले लिया था और चाइना के इसी एरिया में है यूनिट 731, जो कि जनरल शिरो इशी के अंडर में काम करती थी। जनरल शिरो इशी यही वो आदमी है जो कि कई हजारों मासूमों की जान का कातिल बना, जिसे हम आगे वीडियो में देखेंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि आपको भी तो पता चले कि मानव जीवन के इतिहास में इंसानों ने क्या-क्या किया। शुरुआत में यूनिट 731 के ओरिजिनल सीन्स को दिखाया जाता है, जो कि चाइना के हार्बिन में था और ये पूरी तरह से तहस-नहस हुआ था, जिसे WORLD WAR टू के बाद में बर्बाद कर दिया गया था। लेकिन ये जब बिल्कुल ठीक था तो यहाँ का नज़ारा कुछ और ही था। जनरल शिरो इशी यूनिट 731 का इंचार्ज था और शिरो इशी ने कुछ नौजवान लड़कों को अपनी जापानीज आर्मी के एक स्पेशल स्क्वाड में भर्ती किया था, जिसके बाद में उन्हें यूनिट 731 में लाया जाता है और यहाँ पर उन्हें स्पेशल ट्रेनिंग दी जाएगी। इन सभी बच्चों की उम्र 13 से 15 के बीच में होती है और इन्हें यूथ कॉर्प्स कहा जाता है और इनकी खेलने कूदने की उम्र में इन्हें जापान की आर्मी में भर्ती कर लिया गया था। यूनिट 731 एक बहुत बड़ा एरिया था जहाँ पर अलग-अलग सेक्शंस बने हुए थे। यूनिट के एक जगह में लोगों के रहने की जगह थी तो दूसरी ओर आर्मी की ट्रेनिंग और कहीं पर आर्मी के हथियारों की टेस्टिंग की जाती थी। फिर हम ये देखते हैं कि यूथ कॉर्प्स के सभी लड़कों को एक दूसरे मेजर को सौंप दिया जाता है, जो कि इनकी ट्रेनिंग करवाएगा और इनकी देखरेख भी वही करेगा। वो इन बच्चों से उनके द्वारा लाई गई बॉल को लेता है और उसे यूनिट के दूसरी तरफ फेंक देता है, जो कि चारों ओर से तारों से घिरी हुई थी। फिर रात होते ही यूथ कॉर्प्स से तीन बच्चे उस एरिया में घुसने की कोशिश करते हैं जहां पर उनकी बॉल गई थी और यहाँ पर कुछ अजीब ही चल रहा था। एक बूढ़ा आदमी यहाँ एक कमरे में कई मरे हुए लोगों के टुकड़े कर करके उन्हें भट्टी में जला रहा था। फिर ये तीनों बच्चे अपनी बॉल को ढूंढने के बाद में एक ऐसे कमरे में पहुंच जाते हैं जहां पर कई सारे चूहे मौजूद थे और ये डर कर वहां से भागने लगते हैं।
जब जनरल को ये पता चलता है कि कुछ बच्चे हॉस्टल से गायब हैं तो सभी उन्हें पकड़ने के लिए निकल जाते हैं और एक बच्चा उनसे भागने की कोशिश करता है, लेकिन वो तार की चपेट में आ जाता है और उससे निकलने की कोशिश करता है, लेकिन वो वहाँ से निकल नहीं पाता क्योंकि उस तारों में करंट दौड़ रहा था और उस लड़के को करंट लगने के कारण वो मर जाता है। अगले दिन शिरो इशी असेंबली में एक दूसरे ऑफिसर को बुलाता है। अगले दिन शिरो इशी असेंबली में एक दूसरे ऑफिसर को बुलाता है और वह उस ऑफिसर को एक ग्लास में पेशाब करने का कहकर सभी के सामने उसकी पेशाब पी जाता है और सबको ये बताता है कि वो कितना क्रूर इंसान है। शिरो इशी ऑफिसर से ये कहता है कि कोई भी लड़का कम नहीं होना चाहिए और ये यूथ कॉर्प्स उनके लिए बहुत ज़रूरी है, जिसके बाद में सभी को बर्फ़ में ट्रेनिंग दी जाती है और ट्रेनिंग के दौरान इन यूथ कॉर्प्स को बहुत ज़्यादा प्रताड़ित किया जाता है। फिर मूवी में ये दिखाया जाता है कि रात के समय कड़ाके की ठंड में ट्रेन से कई चाइनीज़ लोगों को यहाँ पर लाया जा रहा था। जापानीज इन चाइनीज़ लोगों को मारुत कहते थे और वे इनसे बहुत ही ज़्यादा नफरत करते थे। इन चाइनीज़ लोगों में एक औरत भी थी जिसके पास एक छोटा सा बच्चा था, जिसे जापानीज आर्मी के लोग उससे ले लेते हैं और उसे जिंदा बर्फ में दफना देते हैं। ये हादसा 29 फरवरी 1945 को हुआ था। ये बच्चा मात्र तीन महीने का था और इसे जिंदा बर्फ में दफना दिया गया था। अगले दिन यूथ कॉप्स अपनी ट्रेनिंग कर रहे थे, जहां पर उन्हें एक बच्चा बाउंड्री के उस पार दिखाई देता है, जो कि पास ही के गांव का रहने वाला था और ये बच्चा गूंगा था। वो बोल नहीं पाता था और ये बच्चा उन यूथ कॉप्स के साथ में खेलना चाहता था। अब यूनिट में एक नया डॉक्टर आया था, जिसे यहाँ का माहौल ठीक नहीं लग रहा था। वो उल्टियाँ करने लगता है क्योंकि जो सर्जरी वो कर कर आया था वो बहुत ही ज़्यादा भयानक थी। दोस्तों, मैं आपको ये बता दूं कि जिन भी लोगों को यहाँ पर मारा जाता था या उन पर टेस्ट किए जाते थे, उनके नाम और डिटेल्स इन जापानीज आर्मी के रिकॉर्ड में रखी जाती थी और मूवी में जितनी भी मौतें बताई गई हैं वो सारी एक्यूरेट दिखाई गई है, यानी कि इन्हें असली में ऐसे ही मारा गया था। अब यहाँ पर यूथ कॉप के सामने चाइनीज़ लोगों को मारा जाता है और उन्हें ये बताया जाता है कि ये कोई आदमी या इंसान नहीं है बल्कि मारुता है, जिसे जापानी भाषा में एक टेस्ट सब्जेक्ट कहा जाता था। फिर आर्मी के द्वारा उस औरत को लाते हैं जिसका बच्चा उससे ले लिया गया था। उसे बर्फीले इलाके में खड़ा करके उसके हाथों पर कई घंटों तक बर्फीला पानी डाला जाता है, बस ये टेस्ट करने के लिए कि इस औरत के हाथ कब तक इस ठंडे पानी को झेल सकते हैं। उस औरत के हाथ बर्फ में पूरी तरह से जम जाते हैं, जिसे ऑफिसर एक डंडे से मारकर उसकी बर्फ को तोड़ देता है और फिर वापस से वो ठंडा पानी लाकर उसके हाथों पर डालना शुरू कर देता है। जिसके बाद में उस औरत को एक्सपेरिमेंट रूम में लाया जाता है, जहां पर उसके हाथों को एक पानी में डाला जाता है, जिसका असर ये होता है कि उस औरत के हाथ पूरी तरह से गल जाते हैं, जिसे डॉक्टर एक झटके में उसके हाथों से उसकी चमड़ी निकाल देता है और बस उसके हाथों पर हड्डियां रह जाती है।
फिर एक और चाइनीज़ को वहाँ पर लाया जाता है जिसके हाथों को माइनस वन नाइन्टी सिक्स डिग्री में रखा था और फिर एक स्टिक से उसके जमे हुए हाथों को तोड़ दिया जाता है। और यह सब हो रहा था यूथ कॉप्स के सामने, ताकि यूथ कॉप्स के सभी बच्चों के अंदर की इंसानियत खत्म हो जाए और चाइनीज़ लोगों के प्रति उनकी दुश्मनी बढ़ती चली जाए। जिसके बाद में फिर से एक सीन दिखाया जाता है जिसमें मरे हुए लोगों के छोटे-छोटे टुकड़े करके उन्हें भट्टी में जला दिया जाता है और ऐसा करते हुए यूथ कॉप्स का एक लड़का ये सब देख लेता है। UNIT 731 में ऐसे ही कई सारे लोगों को बैक्टीरिया के इंजेक्शन लगाकर उन्हें तड़पकर मरने के लिए छोड़ दिया जाता है। यहाँ पर जापानीज आर्मी के डॉक्टर्स ऐसा बैक्टीरिया बना रहे थे जो कि प्लेग के वायरस से 60 गुना ज़्यादा जहरीला था। प्लेग के कारण यूरोप में लाखों लोगों की मौत हुई, जो कि चूहों से फैलने वाली एक बीमारी थी जिसे ब्लैक डेथ भी कहा जाता है। और अगर आप ये चाहते हैं कि मैं ब्लैक डेथ पर वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब शिरो इशी ये चाहता था कि यूथ कॉप्स, जो कि उसके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट थे, वे बायोलॉजिकल वेपन का इस्तेमाल करें, लेकिन जापानीज़ को अभी बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स करना थे जो कि ज़्यादातर चूहों पर ही सफल हुए थे। शिरो इशी को एक आइडिया आता है कि क्यों ना बैक्टीरिया को एक बॉम्ब में फिट करके उसे लोगों के बीच में फोड़ दिया जाए, जिससे कि इन्फेक्शन ज़्यादा से ज़्यादा फैले, और वो इसकी टेस्टिंग में लग जाते हैं। लाखों की तादाद में बैक्टीरिया वाले बॉम्ब बनाए जाते हैं और चाइनीज़ लोगों को एक बड़े से खेत में बांधकर उन पर ये बैक्टीरिया बॉम्ब फेंक दिए जाते हैं, जिससे कि उनका शरीर बस कुछ ही सेकंडों में गलकर ज़मीन पर गिरने लगता है और उन लोगों के शरीर के अंग के टुकड़े ज़मीन पर यहाँ वहाँ पड़े रहते हैं। ये जापानीज़ आर्मी के लोग बस बायोलॉजिकल वेपन को टेस्ट नहीं कर रहे थे, बल्कि इनके पास एक्सपेरिमेंट के लिए बहुत कुछ चीज़ें थी। ये एक आदमी को लेकर आते हैं जो कि एक बहुत दुबला पतला आदमी था और इन साउंड वेव्स की फ्रिक्वेंसी इतनी हाई होती है, उस आदमी का शरीर इतना ज़्यादा फूल जाता है कि उसके शरीर के अंदर की आंतड़ियाँ उसके पीछे के रास्ते से बाहर आ जाती है और वहाँ पर मौजूद सभी डॉक्टर्स इस पूरे सीन को रिकॉर्ड कर रहे थे। जिसके बाद में एक रशियन औरत और उसकी 11 साल की बच्ची और उसके एक पालतू कबूतर को एक गैस चैम्बर में डाल दिया जाता है और उस चैम्बर को बंद करने के बाद में उसमें जहरीली गैसें छोड़ दी जाती है। उस एक्सपेरिमेंट रूम में यूथ कॉप्स के सभी लड़के खड़े हुए होते हैं और उन्हें ये दिखाया जाता है कि रशिया और बाकी के लोग उनके दुश्मन हैं। फिर धीरे-धीरे वो औरत जहरीली गैस के कारण मर जाती है और उसकी बच्ची और वो कबूतर भी धीरे-धीरे मर जाते हैं। अब यूथ कॉर्प की मुलाकात जिस गूंगे बच्चे से होती है उसे एक ऑफिसर यूथ कॉर्प के एक लड़के से कहकर यूनिट में बुलवा लेता है और वो ऑफिसर उस लड़के को ये क्लियर करता है कि उस गूंगे बच्चे को कुछ भी नहीं होगा। जिसके बाद में उस बेचारे गूंगे बच्चे को लैब में लाया जाता है और उसे बेहोश किया जाता है और फिर उसकी बेहोशी की हालत में उसके शरीर के अंगों को काट काट कर निकाल लिया जाता है। यानी कि जब उस बच्चे की सर्जरी चल रही थी तब वो मरा नहीं था, बल्कि वो तो बेहोशी की हालत में था।
तो इतनी क्रूल थी जापान की इंपीरियल आर्मी। जब यूथ कोर पे उस बच्चे को ये पता चलता है कि उस गूँगे बच्चे को डॉक्टरों ने मार दिया है तो वो बहुत ज़्यादा दुखी होता है और वो खुद ही उस गूँगे बच्चे के कटे हुए अंगों को जलाने के लिए लाता है उस एरिया में जहाँ पर लोगों को जलाया जाता था। और ये एरिया ऐसा था जहाँ पर चौबीसों घंटे कोई ना कोई आदमी को जलाया जा रहा था और वहाँ पर काम करने वाले उस आदमी को अब इस काम में मज़ा आने लगा था। फिर UNIT 731 के उस एरिया में जहाँ पर बहुत सारे चूहे रखे हुए थे, उनके बीच में एक बिल्ली को फेंक दिया जाता है और ये चूहे कोई ऐसे वैसे चूहे नहीं थे, बल्कि इनमें बहुत ज़्यादा ताकत थी। इन चूहों पर एक्सपेरिमेंट करके इनकी ताकत को बढ़ाया गया था, जिससे कि वो उस बिल्ली को ही मार डालते हैं और उससे जिंदा खाने लगते हैं। और ठीक इन चूहों की ही तरह यूथ कॉर्प्स को बनाया जाने वाला था, जिनकी ताकत दस लोगों के बराबर थी। फिर कुछ दिनों के बाद में बचे हुए चाइनीज़ लोग UNIT 731 से भागने का प्लान बनाते हैं, लेकिन वो वहाँ से भाग नहीं पाते और आर्मी के जवानों द्वारा उन्हें गोलियों से भून दिया जाता है और वे सभी के सभी मर जाते हैं। जब शिरो इशी को इसकी खबर मिलती है कि चाइनीज़ लोगों को आर्मी के द्वारा मार दिया गया है, तो वो बहुत ज़्यादा नाराज़ होता है, क्योंकि ये चाइनीज़ लोग एक्सपेरिमेंट के लिए थे और उन पर फाइनल एक्सपेरिमेंट किया जाने वाला था। जिसके बाद में और भी कई सारे चाइनीज़ लोगों को पकड़कर लाया जाता है उन पर बायोलॉजिकल वेपन को टेस्ट करने के लिए, लेकिन ये चाइनीज़ लोग यहाँ से जैसे तैसे भागने लगते हैं और जापानीज़ आर्मी इतनी ज़्यादा क्रूर थी कि उन सभी को उन्होंने गोलियों से और अपनी गाड़ियों से कुचलकर मार दिया। और इन जापानीज़ आदमी ने 20 या 30 लोगों को नहीं बल्कि कई सौ लोगों को मारा, जिनमें से आदमी, औरत, बुजुर्ग सब शामिल थे और छोटे बच्चों को तो पहले ही मार दिया जाता था। इन जापानीज आर्मी का बैक्टीरियल बॉम्ब तो सक्सेस हो गया था, लेकिन कुछ ऐसा होता है जो कि सब कुछ बदल देता है। अमेरिका ने जापान में हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु बम फेंक दिया था और ये दोनों शहर के शहर ही खत्म कर दिए थे, जिसके बाद में अमेरिका ने WORLD WAR टू को जीत लिया था और रशिया भी अब चाइना की तरफ कब्जा कर रहा था। शिरो इशी को जापान से ही ऑर्डर मिलते हैं कि वो उनके ऑपरेशंस UNIT 731 में बंद कर दें, क्योंकि जापान अपने हथियार डाल चुका है और हार मान चुका है। UNIT 731 में जो चल रहा था वो बहुत ही ज़्यादा टॉप सीक्रेट था और इसकी जानकारी किसी के भी हाथ लग गई तो उन्हें पूरी दुनिया नहीं छोड़ेगी। शिरो इशी UNIT 731 के ऑफिसर्स को ये ऑर्डर देता है कि सभी चाइनीज़ मारुतों को मारकर उन्हें ख़त्म कर दिया जाए और उनका नामो निशान मिटा दिया जाए, जिसके बाद में पूरी UNIT 731 को ख़त्म कर दिया जाए, सारे के सारे एक्सपेरिमेंट से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स और रिकॉर्ड को नष्ट कर दिया जाए। और शिरो इशी का सबसे खतरनाक ऑर्डर ये था कि वन के सभी ऑफिसर्स जो कि एक्सपेरिमेंट में शामिल थे उन्हें अपने परिवार के साथ में आत्महत्या करने के आदेश थे, क्योंकि शिरो इशी ये नहीं चाहता था कि इनमें से कोई भी बचे और यहाँ पर हो रहे काली करतूतों को दुनिया के सामने लाए। लेकिन तभी एक ऑफिसर शिरो इशी से ये कहता है कि ये सभी लोग सिर्फ उसी के ऑर्डर पर काम कर रहे थे। उन सभी ऑफिसर्स ने शिरो इशी पर भरोसा किया और अब उसी की ये जिम्मेदारी है कि उन्हें सही सलामत वापस जापान पहुंचाया जाए। जिसके बाद में शिरो इशी अपना विचार बदल लेता है और सबको वापस जापान जाने के ऑर्डर देता है। लेकिन शिरो इशी की ये शर्त थी कि यहाँ से जाने वाला कोई भी व्यक्ति यहाँ पर हो रहे एक्सपेरिमेंट के बारे में किसी को नहीं बताएगा और अगर कोई भी इंटेलिजेंस के द्वारा पकड़ा जाता है तो उसे तुरंत सुसाइड करना पड़ेगा। जिसके बाद में सभी ऑफिसर्स और उनकी फैमिली वापस जापान जाने के लिए पैकिंग करते हैं, लेकिन एक ऑफिसर एक्सपेरिमेंट से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स को इकट्ठे कर रहा था क्योंकि वो उन लोगों की बरसों की मेहनत थी। लेकिन शिरो इशी उसे ऐसा करने से रोक देता है और उसे गोली से मार डालता है और वहाँ के सारे डॉक्यूमेंट्स को जला देता है। अब UNIT 731 में कई सारे चाइनीज़ लोग बचे हुए थे और अगर ये यहाँ से भाग गए तो ये यहाँ की पोल खोल देंगे, इसलिए शिरो इशी के ऑर्डर थे कि सभी को मार दिया जाए। और इसी के चलते सभी चाइनीज़ लोगों को एक रूम में लाया जाता है और उन्हें जहर देकर मार दिया जाता है। UNIT 731 में एक्सपेरिमेंट की सारी चीज़ों को आर्मी के द्वारा नष्ट कर दिया जाता है और फिर वहीं पर एक बहुत बड़ा गड्ढा खोदने के आदेश होते हैं, जिसमें मरे हुए चाइनीज़ लोगों को लाकर डाला जाता है और फिर कई सौ लोगों को वहाँ पर गड्ढे में जिंदा जला दिया जाता है। और ये इंसानों द्वारा की गई सबसे ज़्यादा क्रूर चीज़ें थी, मासूम लोगों को मार देना, जिन्हें ये तक पता नहीं था कि यहाँ पर उन्हें क्यों लाया गया है और उनकी क्या गलती है। UNIT 731 को पूरी तरह से ख़त्म कर दिया जाता है, जिसके बाद में आर्मी के सभी लोग उनके परिवारों के साथ में जापान के लिए निकलते हैं। आर्मी का एक डॉक्टर एक चाइनीज़ बच्चे को छुपाकर वहाँ से बचाने की कोशिश करता है, लेकिन वो बच्चा सबके सामने आ जाता है और एक बार फिर जापानीज उस बच्चे को मार देते हैं। जिसके बाद में सभी आर्मी के लोग ट्रेन में बैठकर जापान के लिए निकल जाते हैं। मूवी के एंड में ये बताया जाता है कि शिरो इशी को टोक्यो से अमेरिका की इंटेलिजेंस ने पकड़ लिया है और उसे एक्सपेरिमेंट की जानकारियाँ हासिल कर ली है। जिसके बाद में शिरो इशी यहाँ भी नहीं रुकता और अमेरिका से भी भाग जाता है। वो भागकर कोरिया में पहुँच जाता है, जिसके बाद में कोरिया में भी एक युद्ध होता है, जहाँ पर बैक्टीरियल वेपन्स देखने को मिलते हैं। और ये भी हो सकता है कि इन बैक्टीरियल वेपन्स में शिरो इशी का ही हाथ हो। तो दोस्तों, ये था इंसानी इतिहास का कुछ काला सच। I know कि ये कोई horror मूवी नहीं है, लेकिन इससे ज़्यादा क्रूरता क्या हो सकती है। UNIT 731 में जितने भी लोग मारे गए उन सभी की डिटेल्स और उनके नाम, यानी कि जो भी मूवी में बताया गया है वो सब असली है। मूवी में जो भी चल रहा था वो ठीक उसी तरह बताया गया था जैसे कि ये असलियत में घटा हो, क्योंकि अमेरिका को शिरो इशी द्वारा यहाँ के कुछ रिकॉर्ड्स मिल गए थे। मिले हुए रिकॉर्ड के अनुसार UNIT 731 में टोटल 3000 लोगों को मारा गया, लेकिन ये तो बस रिकॉर्ड की बात है, असलियत में क्या हुआ होगा किसे पता।
और अगर पूरे चाइना की बात करें तो इन जापानीज़ आर्मी ने कई लाखों लोगों को मारा और हज़ारों औरतों के रेप खुलेआम किए। दोस्तों, मानव के इतिहास में सिर्फ जापानीज़ आर्मी ने ही ऐसा नरसंहार नहीं किया, बल्कि HITLER ने भी कई सारे एक्सपेरिमेंट्स किए जो कि WORLD WAR टू के दौरान ही थे। और अगर आप ये चाहते हैं कि मैं उन पर भी वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों, एक इम्पॉर्टेंट चीज़ कि ये वीडियो मोनेटाइज नहीं होगा और अगर होगा भी तो बहुत ज़्यादा लिमिटेड, यानी कि इससे रेवेन्यू बहुत कम जनरेट होगा। लेकिन अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो मैंने नीचे पेटीएम लिंक दे दिया है, जिससे कि आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं, जो भी कम से कम अमाउंट आप चाहें। या फिर आप इस वीडियो को लाइक तो कर ही सकते हैं। और हम जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में।